Good morning all of you. जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों से बातचीत किया था, चार तरह के लोग अपने ऑर्गेनाइजेशन में या कहीं भी देखे जाते हैं। इस संदर्भ में मेरे कुछ दोस्तों ने बातचीत की, ऐसे कौन से लोग हैं जिनका स्किल भी नहीं है और विल भी नहीं, इस पर थोड़ा प्रकाश डालें। तो आज मैं इस संदर्भ में आपसे बातचीत करूंगा और इस पे एक छोटी सी कहानी भी आप सभी के साथ साझा करूंगा, जिससे ये सारी चीज़ काफ़ी क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। मैंने आपसे बातचीत किया था किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या कहीं भी चार तरह के लोग देखे गए हैं। पहले वह व्यक्ति होते हैं जिनके पास विल तो होता है लेकिन स्किल नहीं होता। ऐसे लोग खासकर नए एम्प्लॉय, नए ऑफिसर्स होते हैं। इन्हें जानकारी नहीं होती, लेकिन ये काम ज़्यादा से ज़्यादा करना पसंद करते हैं, सीखना चाहते हैं। तो ऐसे लोगों को ट्रेनिंग दे, ये काफ़ी अच्छा परिणाम देंगे। दूसरे वह व्यक्ति होते हैं जिनके पास स्किल का तो भरमार होता है, काफ़ी होती है स्किल, लेकिन दुर्भाग्यवश विल नहीं होता। इस संदर्भ में मैंने बातचीत किया था महाभारत का, जिसमें अर्जुन के पास स्किल तो काफ़ी था, लेकिन युद्ध करते से पहले ही उसके विल में कमी आ गई। फिर भगवान कृष्ण ने गीता का उपदेश कर देकर उन्हें मोटिवेट किया और उनके विल को जागृत किया। उसके बाद उन्होंने काफी सुंदर परिणाम दिया। तो वैसे व्यक्ति जिनके पास स्किल है लेकिन विल नहीं, तो ऐसे लोगों को प्रोत्साहित कीजिए, मोटिवेट कीजिए, ये बहुत ही अच्छे परिणाम देंगे। तीसरे व्यक्ति जिनके पास स्किल भी है, विल भी है, ऐसे लोगों लगभग किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या पूरे विश्व में दो परसेंट ही होते हैं। इन्हें बस हल्का पुश की आवश्यकता होती है और उसके बाद ये बहुत ही अच्छे परिणाम देते हैं और खासकर ऐसे लोग काफ़ी उच्च पद पे होते हैं। चौथे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास न विल है और न स्किल, जिसके बारे में सारे लोगों ने मुझसे बातचीत की थी, जो कृपया इसके बारे में थोड़ा क्लियर मुझे बताया ताकि ऐसे लोगों को मैं समझ पाऊं। तो इस संदर्भ में मैं एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। एक बार की बात थी, रात का समय था, महीना दिसंबर या पूस का कह सकते हैं। पूस का महीना, दिसंबर की महीने के बारे में तो आप सभी जानते हैं कितनी ठंडक पड़ती है। एकदम जोरों की ठंड थी, कपकपी उत्पन्न कर देने वाली ठंड थी। और दुर्भाग्यवश उसी समय बारिश भी हो रही थी, काफ़ी बारिश हो रही थी, आंधी तूफान। तो एक जंगल में एक पेड़ था और इस तरह का कुछ वातावरण था। उस पेड़ पे बहुत सारी पक्षी रहते थे और वो सारे पक्षी अपने अपने घोंसले में आराम से बैठे हुए थे। ठीक उसी समय एक बंदर का झुंड आया और उस पेड़ के नीचे आकर बैठ गया। तभी एक पक्षी ने उस बंदर को देखा, काफ़ी दयनीय स्थिति में थे वो सारे लोग, सारे बंदर। तो उसने कहा कि जो भगवान ने तुम्हें तो दो हाथ भी दिया है, अक्ल भी दिया है, तुम भी क्यों नहीं घोंसला बनाकर रहते हो? मेरे पास तो केवल एक चोच और ये हाथ है, तब मैं इतना सुंदर घोंसला बनाकर आराम से अपने बच्चों परिवार के साथ रहता हूँ और अन्न का दाना रखा हूँ ताकि विपत्ति काल में मुझे भोजन की भी दिक्कत न हो। इसके बाद वो बंदर जिनके पास न स्किल थी और न ही इस तरह का कोई कार्य करने का विल, उन्होंने अपने मित्रों को बुलाया और पूरे पेड़ को हिला दिया। और पूरे पेड़ को हिलाने से परिणाम यह हुआ, जितने भी घोंसले थे वो सारे टूट के जमीन पे गिर गए। उसमें बहुत सारे अंडे थे, बच्चे थे जो सत्यानाश हो गए। ठीक उसी तरह से जैसे अनस्किल और अनविल वाले को अगर आप ज्ञान देने का कोशिश करते हैं तो वह उस ज्ञान का फायदा नहीं उठाता, बल्कि आपका ही नुकसान करता है। अतः ऐसे व्यक्ति जिन्हें न विल है न स्किल, ये मधुमक्खी के खोते के जैसे होते हैं, जिन पर यदि आपने कोई भी स्टोन मारा या उंगली उठाया तो ये पूरे झुंड आप पर आक्रमण कर देते हैं और फिर आप अपने कार्य क्षेत्र से, अपने मकसद से अलग हो जाते हैं। अतः ऐसे लोगों को न कभी छेड़ें और न ही ज्ञान दें। ऐसे ही हो, वह व्यक्ति होते हैं जिन्हें न विल है और न skill. Moral of the story, मूर्ख को दो पैसा दे दो लेकिन अक्ल कभी मत दो। यदि अकल देते हो तो वह आपको ही नुकसान पहुंचाते हैं। जय हिंद।